तो अगर आप अपना wiper blade देखें, जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, ये थोड़े थोड़े इसमें ये ऐसे यहाँ पे जो सारे स्प्रिंग्स हैं इनके बीच में अच्छा खासा प्ले होता है। दोस्तों बरसात का सीज़न आ चुका है और एक समय सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है लोगों को, वो होती है वाइपर की। और उसमें भी एक ख़ास प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम है कि जब भी आप वाइपर ऑन करते हैं तो चें चो चें चो ऐसे करके आवाज़ आती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बिंग और अनोइंग होती है। तो इस चीज़ से बचा कैसे जाए, आइए जानते हैं आज इस वीडियो में इसी चीज़ के बारे में, क्योंकि मैं भी बहुत परेशान था। गाड़ी को आए मैंने ऑलमोस्ट तीन साल होने वाला है और इतने मैंने तीन से चार बार wiper change करवा लिया है। कारण ये है कि कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, एक जो पूरा क्लीन एक आपको एक्सपीरियंस मिलना चाहिए वाइपर का, वो कहीं ना कहीं मिसिंग रहता है। तो आज इस वीडियो में उन तीन चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि कैसे आप अपने वाइपर का जो एफिशिएंसी है वो बढ़ा सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि ये जो आपको अनोइंग आवाज़ आती है ना, खट खुट चे चो इस तरीके की, उनसे आप छुटकारा पा सकते हैं। चलिए मिलते हैं कार की तरफ। तो दोस्तों जो आपको गाड़ी के वाइपर में से एक अनोइंग वाइब्रेटिंग साउंड आता है, वो उसका रीज़न है यहाँ पे ये जो मिट्टी जमी हुई है। ये जब आप वाइपर चलाते हैं तो ये खर्र खुर्र इस तरीके से होता है, एक रीज़न ये है। अब इसको फिक्स कैसे करते हैं, दो तीन चीज़ें और आप ध्यान रखिए। अगर आपकी गाड़ी का जो शीशे का सरफेस है अगर ये भी रफ़ हो चुका है तो भी आपकी जो आवाज़ है वो करेगी। इसके लिए एक अच्छी क्वालिटी का विंड स्क्रीन पॉलिश आता है, या तो वैक्स में होता है या तो फिर वो सिलिकॉन स्प्रे के फेस में होता है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले तो इसको क्लीन करिए। दूसरे नंबर पे दोस्तों मैं अगर आपसे बात करूं तो अगर आप अपना wiper blade देखें, जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, ये थोड़े थोड़े इसमें ये ऐसे कट बन गए हैं, जिससे भी वाइब्रेशन होता है, फ्रिक्शन होता है और गाड़ी में से आवाज़ आती है। तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो होती है आपका ये जो रॉड है, ये रॉड मिस शेप हो जाता है, मतलब कि इसका जो शेप है वो थोड़ा सा कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाता है। तो आप इसे अलाइन कर लीजिए, इसे मिला लीजिए इस तरीके से। और सबसे लास्ट में ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो सारे स्प्रिंग्स हैं इनके बीच में अच्छा खासा प्ले होता है, ये मूवेबल पार्ट्स हैं। कभी-कभी पानी में खड़े होने की वजह से इसमें जंग लग जाता है या ये जाम हो जाते हैं, जिसकी वजह से गाड़ी जो है आपकी वो पानी तो अच्छे से क्लीन नहीं करती है, साथ में आवाज़ भी करती है। तो इससे बचने का दोस्तों केवल और केवल एक ही उपाय है, वो ये है ये प्रोडक्ट। ये है डब्ल्यू डी फोर्टी। ये वाटर रेपेलेंट भी है एक तरीके से, और जो जितने डस्ट वगैरह है उसको भी लगा मतलब क्लीन कर देता है। और सबसे ज़रूरी चीज़ अगर आप इसमें देखेंगे तो ये जो रस्ट है, रस्ट प्रूफ भी होता है। इन सारे जॉइंट्स पे आपको इसे थोड़ा थोड़ा स्प्रे कर देना है। फिर अब आप देखिएगा कि जो आपकी गाड़ियों में से शीशे की में से आवाज़ है, इस एक प्रोडक्ट की वजह से कितनी ईजिली से चली जाएगी।
और ये दोस्तों इस प्रोडक्ट का केवल इतना ही काम नहीं है, गाड़ियों के जो शीशे हैं आप इसके में भी कर सकते हैं, जो दरवाजे हैं वहाँ पे भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, गियर बॉक्स जो आपके आगे के होते हैं उसमें भी कर सकते हैं, अगर गियर हल्का फुल्का अटक रहा है उसकी वजह से तो वो भी पूरे तरीके से सही हो जाता है। तो I hope दोस्तों जो वाइपर से रिलेटेड आप लोगों की प्रॉब्लम है वो पूरी तरीके से सॉल्व हो गई होगी। और इस चीज़ को आप लोग ट्राई कीजिए और कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि ये जो एनोइंग प्रॉब्लम है वाइपर वाली वो आप लोगों की रिसॉल्व हुई या नहीं। नेक्स्ट किस टॉपिक पे आप लोग वीडियो बनाना चाहते हैं या देखना चाहते हैं आप वो ज़रूर मुझे बताइएगा, ताकि मैं अच्छे से प्रिपरेशन करने के साथ आप लोगों के लिए एक अच्छी वीडियो लेकर के आ सकूँ। मिलते हैं तब से नेक्स्ट वीडियो में, और मेक श्योर आप इस चैनल को subscribe कर दीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग वीडियोज़ लेकर के हमेशा आता रहता हूँ। कोशिश यही रहती है कि रियल और जेन्युइन जानकारी आप लोगों तक पहुँचाई जाए।